Learn easy. Subscribe Learn Easy channel. Hello kids, welcome to learn easy channel. आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि और की में अंतर। और आज का वीडियो देखने के बाद आपका ये कंफ्यूजन बिल्कुल दूर हो जाएगा कि कहाँ पर की आएगा और कहाँ की। तो चलिए शुरू करें।
तो बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि की का प्रयोग कहाँ किया जाता है। ये देखिए, जैसे ये वाला है, जहाँ पे हमारी छोटी ई की मात्रा लगती है, ये है की, इसको बोलते हैं की। इसका प्रयोग दो वाक्यों को जोड़ने के लिए किया जाता है। कहाँ किया जाता है? दो वाक्यों को जोड़ने के लिए। तो अभी मैं आपको कुछ वाक्य बना के बताती हूँ जिससे आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। जैसे उसने कहा, उसने कहा कि, उसने कहा कि मैं कल आऊँगा। उसने कहा कि, अब यहाँ देखिए, यहाँ हमने कि का इस्तेमाल किया है, मैं कल आऊँगा। अब आप देखिए, यहाँ दो अलग-अलग वाक्यों को इस की के द्वारा जोड़ा गया है। उसने कहा, ये अल, एक अलग वाक्य हो गया, और दूसरा वाक्य है मैं कल आऊँगा। तो ये दोनों अलग-अलग वाक्य हैं और उसको किसके द्वारा जोड़ा गया है? की के द्वारा। तो इसीलिए यहाँ पर कौन सी मात्रा है क पे? छोटी ई की मात्रा, ये है की। तो एक और वाक्य मैं आपको बता देती हूँ जिससे आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। वह पहुंचा ही था कि वर्षा, वर्षा हो गई। अब आप यहाँ देखिए, वह पहुंचा ही था, यहाँ तक एक वाक्य है और उसके बाद वर्षा हो गई, ये भी अपने आप में एक पूरा वाक्य है। इन दोनों वाक्यों को किससे जोड़ा गया? इस की से जोड़ा गया। तो वह पहुंचा ही था एक वाक्य है और वर्षा हो गई दूसरा वाक्य, इसको हमने की से जोड़ दिया। तो ये की जो है दो वाक्यों को जोड़ने के काम आता है, जो कि ये क पर छोटी ई की मात्रा वाला की है। तो ये किस काम आता है? ये दो वाक्यों को जोड़ने के काम आता है। तो चलिए अब इतना तो आपको समझ आ गया होगा कि हमारा की कहाँ प्रयोग होता है। चलिए अब मैं आपको बताता, बताती हूँ कि की का प्रयोग कहाँ किया जाता है। चलिए अब देखते हैं की का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है। ये देखिए, ये है हमारा की, इसमें बड़ी ई की मात्रा आती है, ये है की। और की शब्द का प्रयोग कहाँ किया जाता है? सबसे पहला इसका रूल ये है कि की का प्रयोग करना की क्रिया का भूतकाल होता है। करना, करना कोई काम करना, किसी भी काम का करना क्या है, वो एक क्रिया है, और उसका भूतकाल जो रूप होता है उसमें ये की का प्रयोग किया जाता है। अब मैं एक आपको कुछ एग्जाम्पल देके बताती हूँ जिससे आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। देखिए, उसने कल पढ़ाई की। अब यहाँ देखिए, यहाँ ये की कहाँ इस्तेमाल हुआ है? ये की हमारा भूतकाल के लिए इस्तेमाल हुआ है कि वो पढ़ाई कर चुका है, उसने कल पढ़ाई की। एक और वाक्य देखिए, तुमने लड़ाई की। अब यहाँ भी देखिए, की, की का मतलब यहाँ क्या है? की का मतलब, की का मतलब करी, कर चुका है वो, जो भी काम वो कर चुका है, करना क्रिया का ये भूतकाल रूप है। तुमने पढ़ाई की, वो कर चुका है ये पढ़ाई। और यहाँ पर ये लड़ाई कर, तुमने लड़ाई की, वो लड़ाई कर चुका है। और यहाँ तुमने कल पढ़ाई की, वो भी पढ़ाई कर चुका है। तो ये जो बीते हुए समय की बात हो रही है, भूतकाल की बात हो रही है, तो यहाँ पर इसीलिए यहाँ की का, की शब्द का प्रयोग हुआ। अब एक की जो है एक और जगह इस्तेमाल किया जाता है, संबंध कारक का स्त्रीलिंग रूप। संबंध मतलब संबंध कारक जो हमारे कारक हैं का, के, की, ये हमारे संबंध कारक हैं। और इसका जो स्त्रीलिंग रूप होता है वहाँ पर भी ये इस्तेमाल किया जाता है। जैसे मैं अभी आपको बताती हूँ, शिवम की किताब खो गई, खो गई।
अब ये किताब किसके संबंध, पहले देखिए शिवम का संबंध इस किताब के साथ है। शिवम की किताब, किसकी किताब है ये? शिवम की। और किताब क्या है हमारा? स्त्रीलिंग शब्द है किताब, तो इसीलिए यहाँ पर की शब्द का प्रयोग आया। और ये क्योंकि ये संबंध कारक भी है और उसका स्त्रीलिंग रूप भी है। शिवम की किताब खो गई। एक और वाक्य मैं आपको बताती हूँ। राम की बहन दिल्ली गई। राम की बहन दिल्ली गई। अब यहाँ देखिए की, यहाँ भी हमने की का इस्तेमाल किया। राम किस, इन दोनों का संबंध, राम का संबंध किसके साथ है? उसकी बहन के साथ है। और वो बहन क्या है? स्त्रीलिंग रूप है। तो इसीलिए यहाँ पर क्या शब्द, किस शब्द का प्रयोग हुआ? की शब्द का। इन दोनों को जोड़ने के लिए की शब्द का प्रयोग हुआ। तो इस, तो अब आपको इतना तो समझ आ गया। दो हमने, मैंने आपको दो इसके बताए हैं रूप कि किस कहाँ कहाँ जो है ये की इस्तेमाल किया जाता है। पहला कि करना क्रिया का भूतकाल रूप जो होता है, जैसे यहाँ की है, यहाँ पर ये क्या है, ये यहाँ पर हम की का प्रयोग करते हैं करना क्रिया के भूतकाल रूप में। और दूसरा रूल क्या बताया मैंने, दूसरा नियम हमारा ये था संबंध कारक का स्त्रीलिंग जो है स्त्रीलिंग रूप, संबंध कारक है ये, यहाँ दोनों का एक दूसरे से संबंध है और उसका स्त्रीलिंग रूप जो है यहाँ पर हमने की का इस्तेमाल किया। तो बच्चों अब तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा कि कहाँ की का प्रयोग किया जाता है और कहाँ की का। इसके बाद तो आप गलती बिल्कुल नहीं करेंगे। तो चलिए आज का पाठ यहीं ख़त्म करते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye।
Learn easy. Subscribe Learn Easy channel.